नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24 फर्स्ट एक्सप्रेस और आपके साथ मैं हूँ ममता सिंह। तो चलिए शुरुआत करेंगे आज की कुछ खास बड़ी खबर से।
खबर यूपी के जिला बस्ती से है। सूत्रों की माने तो आठ वर्ष की गुमशुदा बालिका के साथ बलात्कार व हत्या करके फेंके जाने की परिजनों ने जताई है आशंका। आपको बता दें कि बस्ती जनपद के लालगंज थाना अंतर्गत भुवनी गाँव में रविवार को कीचड़ में दबी हुई बरामद हुई बालिका की लाश। जिले में नहीं थम रहा लाशों के मिलने का सिलसिला। प्राप्त जानकारी के अनुसार उक्त गाँव निवासी इंदल राजभर के भतीजे सूरज की बारात संत कबीर नगर जनपद में जानी थी और बारात जाने के बाद घर की महिलाएँ नृत्य गान कर रही थी। उसी दौरान पूर्वी उम्र लगभग आठ वर्ष पुत्री इंदल राजभर अचानक रहस्यमय तरीके से गायब हो गई। पूर्वी के गायब होने पर परिजनों ने पुलिस को सूचना दी और रात भर पूर्वी को ढूंढते रहे, लेकिन वह नहीं मिले। रविवार को गाँव के पूरब छोटे से तालाब में, जिसमें पानी कम और कीचड़ ज्यादा है, उसी कीचड़ में पड़ी मिली उस बालिका की लाश गाँव के छोटे से बालक प्रिंस ने देखा और शोर मचाया तो मौके पर पहुँचे ग्रामीणों ने कीचड़ में दबी पूर्वी की लाश देखकर तत्काल घटना की सूचना थाना लालगंज को दिया। मौके पर पहुँचे थाना अध्यक्ष लालगंज महेश सिंह ने पंचनामा की कार्रवाई करते हुए शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा तथा घटना के संबंध में पुलिस गहराई से जाँच पड़ताल कर रही है। मौके पर पुलिस विभाग के आला अधिकारियों ने घटनास्थल का जायजा लिया तथा डॉग स्क्वाड और फॉरेंसिक टीम भी मौजूद रही। एडिशनल एसपी दीपेंद्र नाथ चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी घटना की जानकारी। लालगंज थाना क्षेत्र के भुवनी गाँव का मामला। जोनल हेड चंद्रकांत पांडे की क्राइम रिपोर्ट।
अठारह दो दो हज़ार तेईस को भुवनी गाँव के रहने वाले श्री राजू ने यूपी 112 पे इस बात की सूचना दी कि उनके गाँव की एक लड़की घर से गायब है। इस सूचना पर 112 की पुलिस और थाने की पुलिस गाँव में गई और उन्होंने उस लड़की को ढूँढने का काफ़ी प्रयास किया, लेकिन रात्रि में अंधेरा होने के कारण लड़की का कुछ पता नहीं चल सका। आज सुबह जब पुनः सभी टीमें उसको ढूँढने के लिए सक्रिय थीं तो इसी बीच में आ, कुछ लोगों ने उसके शव को गाँव में उसके घर के करीब डेढ़ सौ मीटर पीछे एक तालाब में देखा जिसमें कीचड़ है। उस कीचड़ में उसकी डेड बॉडी पड़ी हुई थी। मौके पर थानाध्यक्ष लालगंज और अन्य सभी उच्चाधिकारियों ने जाकर के घटनास्थल का निरीक्षण किया। डॉग स्क्वाड और फॉरेंसिक की टीम ने भी घटनास्थल का निरीक्षण किया। शव को पोस्टमार्टम हेतु भेजा जा रहा है। शव का पोस्टमार्टम पैनल के माध्यम से एवं वीडियोग्राफी के माध्यम से कराया जाएगा। परिजनों द्वारा हत्या की आशंका जाहिर की गई है। उनके द्वारा दी गई तहरीर के आधार पर अभियोग दर्ज कराया जा रहा है और मौके पर पुलिस बल तैनात है और कानून व्यवस्था की कोई समस्या नहीं है।